सो हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग जा रहे हैं एट्थ का math chapter twelve equation in one variable, इसका हम लोग Explanation करेंगे, जो जो पॉइंट है उसको हम लोग जानेंगे। ठीक है, तो पहले हम समझते हैं कि what is equation. तो दोस्तों इक्वेशन का जो डेफिनेशन वो ये होता है कि in mathematics a statement that two quantities are equal. तो मैथमेटिक में जो इक्वेशन है वो दोनों साइड के जो क्वांटिटी रहते हैं वो उनको इक्वल करता है, बैलेंस करता है। दोस्तों कैसे, ये देखिए यहाँ पर दोस्तों ये एक क्वांटिटी है और ये दूसरा क्वांटिटी है, दोनों को इक्वल के जरिए बैलेंस किया जा रहा है, यानी कि दोनों क्या है, एक दूसरे से बैलेंस है। तो दोस्तों इसी को ही इक्वेशन कहते हैं। तो दोस्तों अब हम लोग कुछ पॉइंट जानेंगे। तो फर्स्ट पॉइंट देखते हैं, the value of the variable which satisfies the given equation is called the solution of the equation. जब दोस्तों हम लोग जो इक्वेशन दिया जाता है उस वेरिएबल या वेरिएबल यानी ए बी सी डी जो लेटर रहते हैं उसका हम लोग जब हम नंबर फाइंड कर लेते हैं तो वही जो है सॉल्यूशन ऑफ the equation रहता है। Solving an equation means to find the solution of the equation. जब हम लोग इक्वेशन को सॉल्व करते हैं तो हमारा जो मेन गोल रहता है वो सॉल्यूशन, इक्वेशन का सॉल्यूशन ढूंढना, यानी कि वेरिएबल का जो रहता है वैल्यू उसका ढूंढने का काम रहता है। तीसरे पॉइंट में the equation obtained by performing the same operation on its both side does not change its solution. जब दोस्तों हम लोग दोनों साइड करके मल्टीप्लाई डिवाइड जब हम लोग करते हैं उस नंबर से, तो जो है सॉल्यूशन जो है जो क्वेश्चन रहता है उस पर कोई भी फर्क, कोई भी नंबर पर वो ज़्यादा कम नहीं होता है, उस पर कोई भी क्वेश्चन पर सॉल्यूशन पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। Using this property we obtain new but simpler equation and solve the given equation. ये सभी करके इस प्रॉपर्टी का यूज़ करके हम उस इक्वेशन का वेरिएबल का वैल्यू फाइंड कर लेते हैं।
दोस्तों अब समझते हैं operation done on both side of an equation are. जो दोस्तों हम लोग बोथ साइड दोनों साइड करते हैं वो यही चार ऑपरेशन रहते हैं। इसमें से पहला जो है वो to add the same number to both side, उसी सेम नंबर का हम लोग बोथ साइड ऐड करते हैं। दूसरा हम लोग करते हैं to subtract the same number to both side, उसी नंबर को सेम नंबर को हम लोग दोनों साइड सब्ट्रैक्ट करते हैं। तीसरा हम लोग ऑपरेशन ये करते हैं to multiply both side by the same number, या हम दोनों साइड सेम नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं। चौथे में ये करते हैं क्या हम दोनों साइड सेम नंबर से डिवाइड करते हैं। तो यही दोस्तों चार ऑपरेशन में से हम लोग किसी न किसी एक को परफॉर्म करते हैं उस वैल्यू को फाइंड करने के लिए। तो दोस्तों ये कुछ क्वेश्चन है इस ये रिवाइज करने के लिए। तो देखिए दोस्तों हम लोग पहले कैसे फाइंड करते थे, तो इसका एक एग्जांपल देख लेते हैं। X plus four equal to nine है दोस्तों। दोस्तों हम लोग यहाँ पर करेंगे, यहाँ पर देखिए प्लस है तो हम लोग बहुत साइड क्या करेंगे, प्लस का अपोजिट माइनस होगा, तो हम सब्ट्रैक्ट बोथ साइड करेंगे, सब्ट्रैक्ट बोथ साइड, तो हम सब्ट्रैक्ट बोथ साइड करेंगे। तो देखिए प्लस फोर में माइनस फोर हो जाएगा और नाइन में माइनस फोर हो जाएगा। तो ये प्लस माइनस माइनस, तो फोर माइनस फोर जीरो, ये एक्स इक्वल टू दोस्तों ये दोनों कट जाएगा, तो ये जो है नाइन माइनस फोर करेंगे तो फाइव आ जाएगा। देखिए इस इसी तरह इसको x minus two है दोस्तों, तो देखिए दोस्तों यहाँ पर माइनस है तो इसका हम लोग प्लस करेंगे, add adding both side, therefore adding both side करेंगे दोस्तों। तो ये x minus two plus two इसमें ऐड करेंगे, यहाँ पर ऐड कर रहे हैं तो यहाँ पर भी ऐड करेंगे प्लस टू। अब ये जो है minus two plus two cut हो जाएंगे, ये जब कट हो जाएंगे तो ये x equal to seven plus two nine हो जाएगा। थर्ड को देखते हैं, x minus two equal to seven है दोस्तों, तो अब यहाँ पर माइनस है तो हम लोग बोथ साइड क्या करेंगे, प्लस करेंगे, सॉरी दोस्तों ये सॉल्यूशन रिपीट हो गया है, तो अभी भी हम लोग तो हम लोग यहाँ पर एडिंग बोथ साइड करेंगे दोस्तों। ठीक है, तो ये x minus two plus two equal to seven plus two, दोस्तों ये कट हो जाएगा तो एक्स इक्वल टू नाइन आ जाएगा। अब फोर्थ देखते हैं दोस्तों, तो फोर्थ में four x equal to twenty four है। तो दोस्तों जब यहाँ पर अगर किसी भी नंबर के साथ वेरिएबल जुड़ा रहता है तो वो मल्टीप्लाई में रहता है। ठीक है, तो फोर इंटू एक्स है यहाँ पे दोस्तों, तो ये इंटू जो है वो डिवाइड हो जाएगा, तो four x divide by four equal to यहाँ पर twenty four divide by four कर देंगे तो ये कट हो जाएगा। दोस्तों हम लोग को यहाँ पर ब्रैकेट में लिखना पड़ेगा कि डिवाइडिंग बोथ साइड, दोस्तों हमें बताना पड़ता है यहाँ पे, तो डिवाइडिंग बोथ साइड कर रहे हैं तो ये जो है कट जाएगा। फिर एक्स इक्वल टू जब हम लोग ट्वेंटी फोर में डिवाइड करेंगे फोर से तो फोर से जब ट्वेंटी फोर हो जाएगा, तो x का जो वैल्यू वो सिक्स आ जाएगा। तो देखिए दोस्तों ये जो है ये हमारा सॉल्यूशन है। यहाँ पे देखिए ये सॉल्यूशन हो जाएगा हमारा। तो दोस्तों इस तरह से हम लोग पिछले स्टैंडर्ड में करते थे। तो दोस्तों इस जो स्टैंडर्ड में दोस्तों हम लोग तो उसमें सिंपल वाला रहता था, एक ही हम लोग ऑपरेशन परफॉर्म करते थे जिससे हमारा जो है सॉल्यूशन ऑफ इक्वेशन मिल जाता था। लेकिन दोस्तों इस बार जो है हमें कम से कम एक से ज़्यादा हमें ऑपरेशन परफॉर्म करना पड़ेगा उस वे वेरिएबल का जो वैल्यू है उसको फाइंड करने के लिए। ठीक है दोस्तों, तो देखिए जैसे कि मैंने यहाँ पर एक क्वेश्चन लिया है, तो ये two upon three plus five है इक्वल टू फोर। तो देखिए दोस्तों किस तरह से हमें परफॉर्म करना पड़ेगा एक से ज़्यादा ऑपरेशन को। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए two three plus five है इक्वल टू फोर है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है टू थ्री जो है ये बोथ साइड बोथ साइड दोस्तों ये जो है टू अपॉन थ्री है, ये जो थ्री है ये डिवाइड है। तो दोस्तों इसको हम लोग क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करते हैं बोथ साइड। तो therefore Multiplying both sides by three, three से हम लोग मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो two upon three five a, ये मल्टीप्लाई थ्री हो जाएगा तो ये कट हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पर फोर इंटू थ्री, यहाँ पर क्या हो जाएगा ट्वेल्व आ जाएगा और ये टू प्लस फाइव ए हो जाएगा। देखिए दोस्तों अब ये जो है टू प्लस फाइव ए हो गया, तो हम लोग अब जो है प्लस टू जो है ये यहाँ पर प्लस है तो हम लोग बहुत साइड क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो therefore subtract both sides by two, ठीक है। तो five a two a minus यहाँ पर टू हो जाएगा equal to twelve minus two, तो ये जो है plus two minus two cancel हो जाएंगे, तो ये फाइव ए इक्वल टू ये ट्वेल्व माइनस टू करेंगे तो यहाँ पर टेन हो जाएगा। अभी जो फाइव है फाइव इंटू ए, तो ये जो है ये इंटू जो है फाइव वो डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पर एक मिनट हम लोग को लिखना पड़ेगा, therefore dividing both sides by five, तो हम लोग फाइव से बोथ साइड क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। तो देखिए दोस्तों मैंने बोथ साइड कर दिया है, ये फाइव यहाँ पर कट जाएगा और ये फाइव टू जा टेन, तो देयरफॉर ए इक्वल टू हमारा टू हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों हमें किस प्रकार इस सॉल्यूशन हमें एक वेरिएबल का फाइंड करने के लिए हमें कम से कम एक दो तीन तीन ऑपरेशन परफॉर्म करने पड़े, तो इसी को बोलते हैं solution of equation in one variable. दोस्तों मैं आपको दो तीन और दिखाता हूँ। तो दोस्तों देखिए सेकंड, तो दोस्तों देखिए ये ये अपॉन में x minus seven upon x minus two equal to five upon four. तो दोस्तों इसको कैसे करेंगे, इसको करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करना पड़ेगा दोस्तों। तो क्रॉस मल्टीप्लाई हम इस तरह से करेंगे, ये x minus two into five कर देंगे और ये जो है four into x minus seven, इनसे हम लोग क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखिए किस तरह से, तो मैं यहाँ पर four into x minus seven करने वाला हूँ। तो ये four bracket x minus seven. दोस्तों यहाँ पर हमेशा मल्टीप्लाई रहता है इस तरह से, इसको विजिबल नहीं किया जाता है। Equal to five into x minus two, तो five into x minus two. अब दोस्तों हम लोग इसको मल्टीप्लाई करते हैं, तो four into x four x, four into minus seven तो माइनस फोर सेवन जो twenty eight, equal to five into x five x, five into two minus two तो five into minus two equal to ten. दोस्तों इसको किस तरह से किए, हम जो है फोर से पूरे ब्रैकेट में जो नंबर है उनको हम लोग मल्टीप्लाई किए, जैसे फोर इंटू एक्स, फिर उसके बाद मैंने फोर इंटू माइनस सेवन किया। ठीक है, अब आगे करते हैं, four x minus twenty eight equal to five x minus ten. दोस्तों पहले हम क्या करेंगे, जो वेरिएबल है उनको एक साइड लेंगे। तो वेरिएबल वाले नंबर हमारे दो हैं, ये फोर एक्स और ये फाइव एक्स। तो जब मैं फोर जब मैं फाइव एक्स को फोर एक्स के यहाँ लगाऊंगा तो plus five x minus five x हो जाएगा। ठीक है, ये माइनस फाइव एक्स हो जाएगा equal to minus twenty eight को इस साइड लेके आऊँगा तो ये प्लस ट्वेंटी एट हो जाएगा, तो minus ten plus twenty eight हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों जब माइनस ट्वेंटी एट गया यहाँ पे तो ये प्लस ट्वेंटी एट हो गया। जब मैं फोर फाइव एक्स गया यहाँ पे तो ये प्लस फाइव एक्स गया तो ये माइनस फाइव एक्स हो गया था। अब आगे करते हैं, तो four x minus five x तो माइनस एक्स हो जाएगा। माइनस एक्स क्यों दोस्तों, जब हम लोग फाइव में से फोर माइनस करेंगे तो वन आएगा, बड़ा साइन किसका रहेगा, फाइव का रहेगा क्योंकि इसके पास माइनस है, और वन को विजिबल नहीं करते तो इसलिए माइनस एक्स लिखेंगे, equal to minus ten plus twenty eight, तो प्लस माइनस माइनस, तो ट्वेंटी एट माइनस टेन करेंगे दोस्तों तो हमारा एट्टीन आएगा, बड़ा साइन ट्वेंटी एट का रहेगा तो प्लस एट्टीन, इसको विजिबल नहीं करते, ठीक है, एट्टीन। अब ये जो दोस्तों माइनस साइन है ये उस ये इसको ट्रांसफॉर्म हो जाएगा, तो ये माइनस एक्स तो ये माइनस एट्टीन हो जाएगा इस तरह से। तो दोस्तों ये जो है ये सॉल्यूशन हो जाएगा।
दोस्तों ये जब हम लोग वेरिएबल पर माइनस लगाते हैं तो उसको डायरेक्ट डायरेक्ट जो है वो उसके नंबर पे भी इफेक्ट रहता है। देखिए जो x है वो एक हम लोग इमेजिनरी लेटर लिए हैं, उस पर माइनस माइनस लगेगा तो जो उसका वैल्यू है उस पर भी ऑटोमेटिकली माइनस लगता है। ठीक है दोस्तों, अब मैं आपको एक और क्वेश्चन दिखाता हूँ। तो दोस्तों देखिए मैं एक क्वेश्चन लिया हूँ, eight minus one upon two m plus three equal to two a. ठीक है, तो हम इसमें हमें पता है क्रॉस मल्टीप्लाई हम लोग करने वाले हैं। दोस्तों क्रॉस मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, हम ये नीचे और ये टू एम इंटू हम लोग टू करेंगे। ठीक है, तो दोस्तों हमें पता है टू के नीचे हमेशा जो है वन रहता ही है। तो दोस्तों ये हो जाएगा eight m minus one equal two m plus three equal to ये टू अपॉन वन, इसके नीचे हमेशा वन रहता है दोस्तों। ठीक है, अब हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाई करने वाले हैं, तो वन ब्रैकेट में eight m minus one equal to, अब हम लोग टू एम प्लस थ्री इसको पूरे को हम लोग टू से मल्टीप्लाई करेंगे, तो two into two m plus three. ठीक है, तो जब हम लोग one into a eight m करेंगे तो एट एम आएगा, फिर हम लोग वन इंटू माइनस वन करेंगे तो हमारा माइनस वन आएगा। अब हम लोग टू इंटू टू एम करेंगे तो हमारा फोर एम आएगा, टू इंटू प्लस थ्री करेंगे तो प्लस टू थ्री या सिक्स। अब दोस्तों है अब हम लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों अब क्या होने वाला है, ये जो है फोर एम जो है यहाँ पर जाएगा तो ये माइनस फोर एम हो जाएगा। ठीक है, तो eight m minus four m, जब ये माइनस वन यहाँ पर जाएगा तो ये प्लस वन हो जाएगा, तो ये सिक्स प्लस वन हो जाएगा। अब ये eight m minus four m करेंगे तो four m equal to six plus one करेंगे तो ये दोस्तों सेवन हो जाएगा। अब ये m equal to seven upon four, इस तरह से दोस्तों करके हम लोग को छोड़ देना है, क्योंकि जब आप अब इस तरह से भी आंसर दिखाएंगे तभी भी आपको मार्क्स मिल जाएगा, नहीं तो आप करोगे तो ये डेसिमल में बहुत बड़े लंबे नंबर पर चला जाता है। तो दोस्तों देखिए एक और क्वेश्चन है, nine x minus four equal to six x plus twenty nine. ठीक है, तो मैं इसको बताता हूँ कैसे करेंगे। तो ये सिक्स एक्स है, इसको यहाँ पर ट्रांसफ़र करेंगे तो प्लस सिक्स एक्स ये माइनस सिक्स एक्स हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, माइनस सिक्स एक्स। तो ये यहाँ पर हो जाएगा nine x minus six x. जब आप लोग माइनस फोर को यहाँ पर भेजेंगे तो दोस्तों माइनस फोर जो है प्लस फोर हो जाएगा, तो ये equal to twenty nine plus four हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। जब हम nine x minus six x करेंगे तो ये थ्री एक्स हो जाएगा, equal to twenty nine plus three करेंगे दोस्तों तो ये थर्टी थ्री हो जाएगा। अब दोस्तों थ्री इंटू एक्स से ये मल्टीप्लाई में है तो यहाँ पर डिवाइड हो जाएगा, तो x equal to thirty three divide by three equal to eleven आ जाएगा। तो दोस्तों ये जो है हमारा यहाँ पे ये इसका इक्वेशन का सॉल्यूशन होगा। तो दोस्तों कभी कभी ऐसे कठिन क्वेश्चन आ जाते हैं जिसमें आप कंफ्यूज आते हैं कि किस तरह से किया जाए, तो इसको मैं बताता हूँ। तो पहले दोस्तों हम लोग जिससे से मल्टीप्लाई कर सकते हैं उसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो टू इंटू एक्स करेंगे तो two x, two into minus three करेंगे तो दोस्तों माइनस सिक्स आ जाएगा। अब इसको इस तरह से ही लिख देंगे, ठीक है। अब ये दोस्तों जो है थ्री अपॉन फाइव, ये जो है फाइव डिवाइड में है तो ये मल्टीप्लाई बहुत साइड करते हैं दोस्तों। तो two x six into five दोनों साइड दोस्तों हम लोग करना है, तो x into plus four into five करेंगे तो फाइव वन जो फाइव कट हो जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों क्या होगा, two x minus six into five करेंगे तो माइनस थर्टीन हो जाएगा, equal to three x plus four, तो थ्री एक्स प्लस फोर। अब दोस्तों जो सब सम उतारेंगे टू एक्स माइनस थर्टीन हम यहाँ पर करते हैं थ्री इंटू एक्स तो three x, three into plus four तो दोस्तों ये प्लस थ्री फोर जा ट्वेल्व। अब दोस्तों अब हम लोग करते हैं ये जो दोस्तों माइनस थ्री एक्स है यहाँ पर जाएगा प्लस थ्री एक्स है तो ये माइनस थ्री एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो ये two x minus three x equal to ये जो माइनस थर्टी है यहाँ पर जाएगा तो प्लस थर्टी हो जाएगा, तो यहाँ पर twelve plus thirty equal to ये जो है two x minus minus three x करेंगे तो थ्री थ्री में से टू जाएगा तो बच्चा वन, बड़ा साइन थ्री का है तो इसलिए माइनस एक्स हो जाएगा।
equal to twelve plus thirty, तो ये फोर्टी टू हो जाएगा दोस्तों। अगर दोस्तों वेरिएबल पर माइनस का साइन है, वेरिएबल निगेटिव है, उसका जो वैल्यू है ऑटोमेटिकली निगेटिव ही होगा। दोस्तों ये जो है ये सॉल्यूशन है। दोस्तों ये मैंने आपको जो जो कॉन्सेप्ट जो थे मेन वो मैंने आपको सभी बताए। दोस्तों आगे आगे हमारा जो है प्रैक्टिस सेट का वीडियो आएगा, तब तक के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। Thanks for watching.